दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो दोस्तों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आज इस वीडियो में ना मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि औरतों की ऐसी तीन प्रकार की कमज़ोरी, जी हाँ दोस्तों, औरतों की ऐसी तीन प्रकार की कमज़ोरी, ऐसी वीकनेस जो दोस्तों अगर आप समझ गए ना तो आपको जो भी औरत पसंद है और उस औरत की उम्र चाहे कितनी भी होगी, मतलब तीस साल, चालीस साल, पचास साल, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। आपको अगर पचास साल की औरत भी अगर पसंद होगी ना और आपको अगर उसको पटाना होगा और अगर आप जो मैं आपको कमज़ोरी बताने वाला हूँ उन कमज़ोरी को समझ गए ना दोस्तों, तो आप दोस्तों पचास साल की औरत को भी चुटकियों में पटा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पर दोस्तों इसके लिए ना आपको आज का वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपने आधा अधूरा वीडियो देखा ना तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो को। तो दोस्तों देखो, सबसे पहली जो वीकनेस है, यानी कि सबसे पहली जो कमज़ोरी है वो दोस्तों कौन सी है जिसका फ़ायदा उठाकर आप किसी भी उम्र की औरत को चुटकियों में पटा सकते हो। तो दोस्तों वो कमज़ोरी ऐसी है कि आप अगर किसी भी उम्र की औरत के लिए अगर आप कोई भी ऐसा काम करते हो जो काम ना आउट ऑफ द बॉक्स है, तो दोस्तों ऐसा करने से ना पचास पचपन साल की औरत भी आपसे दोस्तों चुटकियों में पड़ जाएंगी। पर दोस्तों इसका मतलब क्या है कि आउट ऑफ द बॉक्स मतलब क्या, तो दोस्तों अभी मैं आपको सिंपल शब्दों में बताता हूँ, एकदम दोस्तों ध्यान से सुनो कि दोस्तों अगर मान लो कि वो औरत ना किसी भी प्रॉब्लम में फंस गई है या फिर उस औरत को ना कोई ना कोई मदद चाहिए और उसको ना कोई भी व्यक्ति मदद नहीं कर रहा है, पर आपने उसको मदद करी, मतलब आपने उसके लिए कोई ऐसा काम करा जो उसके लिए कोई भी व्यक्ति नहीं कर रहा था या फिर उसके लिए कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता था, मतलब आपने ना कोई स्पेशल काम किया, मतलब आपने ना आउट ऑफ द बॉक्स जाकर आपने कोई भी ऐसा स्पेशल काम किया जो काम करने के बाद ना आप सीधा उस औरत के दिल में घुस गए। तो दोस्तों ऐसा करने से ना कोई भी औरत, वो चाहे कितनी भी एज की होगी, वो दोस्तों चुटकियों में पड़ जाती है दोस्तों। तो दोस्तों ये सबसे पहली कमजोरी है। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरी वीकनेस है, मतलब जो दूसरे प्रकार की कमजोरी है वो दोस्तों कौन सी है कि आप अगर किसी भी औरत को वो चीज़ देते हो जो चीज़ उसको अपनी हस्बैंड से बिल्कुल भी नहीं मिल रही है। क्या बोला मैंने? आप अगर किसी भी औरत को वो चीज़ देते हो जो चीज़ उसको अपने हस्बैंड से बिल्कुल भी नहीं मिल रही है, तो दोस्तों ऐसा करने से ना वो औरत ना जल्दी से जल्दी आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, उसका पति ना उसके ऊपर प्यार नहीं करता, उसका पति ना उसको पैसा खर्च करने के लिए बिल्कुल भी नहीं देता, उसका पति ना उसको बिस्तर के ऊपर संतुष्टि नहीं देता। मत, मतलब दोस्तों अभी जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताए ना, तो दोस्तों वो जस्ट फॉर एग्जाम्पल थे। आपको दोस्तों ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा कि आप जिस औरत को पटाना चाहते हो उसको अपने हस्बैंड से क्या नहीं मिलता, तो वो चीज़ दोस्तों आपको उसको देने की कोशिश करनी पड़ेगी। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर उस औरत को वो चीज़ देते हो ना जो चीज़ उसको अपने पति से यानी कि अपने हस्बैंड से बिल्कुल भी नहीं मिल रही है, तो दोस्तों ऐसा करने से ना वो औरत चुटकियों में आपसे दोस्तों इम्प्रेस हो जाती है। तो दोस्तों ये दूसरी वीकनेस है। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरी वीकनेस है और दोस्तों कौन सी है कि आप अगर किसी भी औरत की भर भर के तारीफ करते हो और उसकी ना हमेशा बाजू लेकर बोलते हो, मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर वो औरत ना आपको कोई भी बात बता रही है कि ऐसा हुआ था वैसा हुआ था तो मैंने ऐसा किया वैसा किया, और वो औरत ना भले गलत भी होगी, तो दोस्तों आप ना उसकी बाजू लेकर बोलो कि हाँ हाँ आपने जो किया ना वो एक सौ एक टक्का सही था, मतलब आपके जगह मैं होता ना तो मैं भी वही करता, मतलब आप ना एकदम बराबर हो, मतलब वो औरत ना भले गलत भी होंगी तब भी दोस्तों आप उसकी बाजू लेकर बोलो और उसकी ना भर भर के तारीफ करो, मतलब आप ऐसी हो वैसी हो, मतलब आप जो खाना बनाती हो ना वो एकदम टेस्टी होता है, आप दिखने में एकदम क्यूट हो, आपका दिल बहुत अच्छा है, मतलब भर भर के तारीफ करो। तो दोस्तों ऐसा करने से ना वो औरत आपके ऊपर जल्दी से जल्दी इम्प्रेस हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों ऐसा बताया जाता है कि जब कोई भी पुरुष औरत की तारीफ करता है और उसकी बाजू लेकर बोलता है तो वो औरत ना दोस्तों ऑटोमेटिकली उस पुरुष के ऊपर इम्प्रेस होती है दोस्तों। तो अभी जो मैंने आपको बताई ना वो दोस्तों तीसरी कमजोरी है दोस्तों। तो दोस्तों फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप जो मैंने आपको बताया वो दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए और हैप्पी रहिए। Love you so much all of you.